राधे राधे, मेरे प्यारे भाईयों, बेहनों, माताओं वाबंधों, आज मैं आप के लिए लाई हूँ नव ग्रहों की कहानी, जिसे प्रती तिन सुनने से नव ग्रहे शान्त रहते हैं। बंधों, हर मनुष्य नव ग्रहों से पीडित हैं, किसी पर कोई ग्रहे और किसी पर कोई ग्रहे, कोई भी मनुष्य सुखी नहीं है, कोई बीमारी से घिरा है, तो कोई आर्थिक संकर से जूज रहा है, अन्य कोई किसी और समस्या से जूज रहा है। सो बंधूं, यदि आप जहाते हैं कि बिना पूजा पाठ करवाए, बिना पैसा लगाए, आपके नवग्रहें शान्त रहें, आप भी सुख में जीवन जीएं, तो प्रती दिन इस नवग्रहों को शान्त रखने वाली कहानी को जरूर सुनें. बंधूं, इस नवग्रहों को शान्त करने वाली कहानी को सुनने मातर से, आप जिस भी समस्या से जूज रहे हो, आपकी हर समस्या दूर होगी, जीवन में खुशियां ही खुशियां आ जाएंगी, यदि आर्थिक संकट है, तो वो भी दूर होगा, पर इस नवग्रहों को शा दे रहना, बोलो नवग्रहों की जय, बंधूं, यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो जरूर करें, और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोज की जानकारी सबसे पहले हो सके, बंधूं, कहाने को बाद, कमेंट बोक्स में नव ग्रहों की जय, जरूर लिखना, किसी गाउं में एक भाई और एक बेहन रहते थे, बेहन की शादी हो चुकी थी, भाई बेहन से मिलने के लिए उसके ससुराल जा रहा था, रास्ते में भाई को एक सर्प मिला, बोला, मैं तुझे डसूंगा, भाई बोला, हे सर्प, मैंने तुम्हारा क्या अपराद किया है, जो तुम मुझे डसोगे, मैं अपने मा बाप के इकलोता हूँ, बेहन का इकलोता भाई हूँ, पत्नी और बच्चे मेरा घर पर इंतजार करेंगे, तुम मुझे क्यों डसना चाहते हो, सर्प बोला, तुमे नव ग्रहों की दशा लगी हुई है, इसलिए मैं तुम्हें डसूंगा, जब सर्प ना माना, तो भाई बोला, ठीक है, तुम मुझे डस लेना, पर इस समय मैं अपनी बेहन के घर उससे मिलने जा रहा हूँ, जब मैं मिलकर वापिस आऊं, तब डस लेना, सर्प बोला, क्य पता तुम इस रास्ते से वापिस आऊगे या नहीं, तब वह भाई बोला, कि मैं इसी रास्ते से वापिस आऊंगा, बोला नहीं, मुझे तुम पर कोई विश्वास नहीं, जब सर्प ना माना, तो भाई ने बोला, अच्छा, तुम ऐसा करो, मेरे थैले में बैट जाओ, जब मैं अपनी बहन से मिलकर वापिस आऊं, तब मुझे डस लेना। सर्प उसकी बात सुनकर थेले में बैठ गया, उपर से उसने बेल पत्र डाल लिये, अब भाई बहन के घर पहुँच गया। बहन उस समय नव ग्रहों की कहानी कह रही थी, वह अपने भाई से बोली, भाई तुम बैठो, मैं जरा नव ग्रहों की कहानी कह लूँ, तुम बैठ जाओ, हम फिर बात करते हैं, पहले तुम भी मेरी कहानी सुन लो, बहन ने कहानी कही, जीव की जनावर की, हाथी की घोडे की, भाई की बहन की, घर के धनी की, सास ससुर की, कुत्ते की बिल्ली की, देवराने जिठाने की, बेटी की जवाई की, संग की सहेलियों की, सब की, सब के नो ग्रहे शान्त हो जाईयो, ग्रहे चले आठ पैर, आदमी चले चार पैर, सांप बिच्चू भवरें सब आग में जल जाएं शनिवार रवीवार, सोवार मंगलवार, बुद्धवार ब्रहस्पदीवार, शुक्रवार, सारे वारों को नमस्कार, धर्ती माता को नमस्कार, नव ग्रहों को नमस्कार बहन भाई को कहाने सुना, खड़ी हुई भाई के पास रखे थेले को देख कर बोली भाई थेले में क्या है भाई कुछ बोलता, उसने थेला उठा लिया और थेला खोल कर देखा बेल पत्र केले संत्रे बन गए साप हार बन गया उसने सेब के लिए बच्चों को खाने को दे दिये और हार खुद पहन लिया जब वह हार पहन कर बहार आई तो बेहन के गले में चमचमाता हार देख कर भाई बोला बेहन इतना कीमती हार तू कहां से लाई बेहन बोली भाई तू ही तो लाया है मेरे लिए थेले में सेब संत्रों के साथ ये हार था भाई बोला थेले में तो बेल पत्र और सांप था तब भाई ने बेहन को उसके साथ बीती सारी घटना बताई बेहन बोली जो तुने नव ग्रहों की कहानी सुनी है उससे तेरी नव ग्रहों की दशा ठीक हो गई बेल पत्ते सेव संत्रे बन गए और साप हार बन गया भाई बोला ये सब तेरे भाग्य से ही हुआ है अब इसे तू ही रख ले भाई जब चलने लगा तो बहन ने कहा भाई तेरे नो ग्रहों की दशा लगी हुई है तू घर जाकर भाबी से कहना कि वह नव ग्रहों की कहानी कहा करे वह घर जाकर अपनी पत्नी से बोला हमारे नव ग्रहों की दशा लगी हुई है हम नव ग्रहों की कहानी प्रती दिन कहा करेंगे मैं कहूंगा तुम सुनना तुम कहना और मैं सुनूंगा वह बोला एक लोटा जल का भरलो और कुछ चावल और चीनी के दाने ले आओ वह ले आई तब भाई ने कहानी कही जीव की जनावर की, हाथी की घोडे की, भाई की बहन की, घर के धनी की, सास ससुर की, कुत्ते की बिल्ली की, देवरानी जठानी की, बेटी की जवाई की, संग की सहेलियों की, सब की साप के नो ग्रह शांध हो जाईयों, ग्रह चले आठ पैर, आदमी चले चार पैर, साप बिच्छू भवरे, सब आग में जल जाएं, शनेवार, रवीवार, सोंवार, मंगलवार, बुद्धवार, प्रहस पतिवार, शुक्रवार, साप सारे वारों को नमसकार, सारे वारों को नमसकार, धर्ती मता को नमसकार, नव ग्रहों को नमसकार, जैसे नव ग्रहों की दशा, भाई की उतरी, वैसे सब की उतरे, इस कथा को सुनने वाले, सुनाने वाले, सब पर नव ग्रहों की दशा ठीक हो जाए, और नव ग्रहों की ग्रिपा बनी रहे, बोलो नव ग्रहो की जै राधे राधे जै श्री कृष्णा बंधुओं यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना और शेर भी जरूर करना धन्यवाद झाल झालalten करना धन्यवाद करना भी है। झाल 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 झाल